अलो गाइस स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम देखने वाले हैं 3.4 इंटर्विव का आइस प्रिकर जो कि आपके 11 इंग्लिश महाराश्ट बोट का एक पार्ट है तो इंटर्विव क्या होता है इंटर्विव यानि कि हिंदी में कहें तो साक्षतक अब अब आपके लिए तो मुलाकत यानि कि हम किसी बड़े व्यक्ति को किसी एक परस्नलिटी को सक्सेफुल परसन को गुलाते हैं और उनसे कुछ सवाल करते हैं और एक टाइप से कॉम्मिनिकेशन का टाइप है इंफर्मेशन गेन करने का मीडियम है तो चलिए इसका देख सकते हो नीचे पर इसका लिंक है हमारा पहला क्रेशन है कंप्लिट दी फॉल्लिंग वेप डाइग्रांग इस डाइग्राम को कॉम्टिट करना है और इसमें बीच में एक लाइन है इन वोट वे चैंज मैसल्फ और यानि कि मुझे खुद को बदलना है तो मुझे किन इश्वास को बढ़ाना है I want to develop a positive attitude यानि कि मुझे अपना जो attitude है उसे positive करना है अपने देखने के नजरियों को समझने के नजरियों को सुधारना है एन लास्ट है I want to be an extrovert यानि कि मुझे extrovert बनना है मुझे लोगों से घुलना मिलना सीखना है या फिर आप यह भी लिख सकते हो कि I want to I want to develop a communication skill good communication skill तो ऐसा कुछ लिखना है इसके बाद आगे है given below are the prerequisites of interview fill the boxes with suitable action to be undertaken with reference to the given point तो यहां पर आपको prerequisite of interview यानि कि interview करने से पहले कौन सी तयारिया करनी होती है वो सब लिखना है तो सबसे पहले है areas to be covered type management make your interview interesting body language इसके नीचे आपको लिखना है तो चलो इसका answer देख लेते हैं तो areas to be covered यानि कि हमें जो भी topic है जिस भी person का interview होने वाला है वो कौन से field से है वो सब पता होना चाहिए कि वो कौन से field से है उसका history वगएरा क्या है सब कुछ पता होना चाहिए इसके बाद time management देखो चो सामने वाला person आता है जिसका interview होता है वो एक बड़ा person होता है busy person होता है तो उसके पास दिन भड़ time रहेगा नहीं कुछ limited time ही रहेगा तो उस हिताब से हमें time manage करना होगा कि कब हम interview लेने वाले हैं उस हिताब से आपको सब कुछ तयारी करनी होगी ask question that you know will interest your audience तो ऐसे question पूछो जिससे audience का interest बढ़े उसे interview में उसे पूछो कि आपके ideas क्या है पब्लिक के लिए क्या message है ऐसे कुछ सवाल पूछो इसके बाद body language आपका जो body language होना चाहिए बहुत अच्छा होना चाहिए smile करते रहना चाहिए और आपका gesture हो गया hand gesture वो सब कुछ अच्छा होना चाहिए क्योंकि सामने वाला व्यक्ति audience सब कुछ देख रही होगी तो यह इसका answer है आप चाहे तो screenshot ले सकते हो यही ताज का video इसका PDF आपको हमारी टेग्राम चैनल पर मिल जाएगा जिसका link description में है और आप मुझे Instagram पर भी follow करे सकते हो अपने doubt पूछने के लिए सवाल पूछने के लिए निलते हैं आने किसी वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद झाल